सिरी शादी के बाद हम दुबई में रहेंगे खर्चे के लिए शाद हमें पैसे कम पड़ जाए तुम पांच लाग का जुगाड कर पाओगी क्या ठीक मैं फिर से हार गई कितना कहां दस लाग ठीक है मैंडम आउडर रेड़ी है मैं लेकर आता हूं रहने दो मैं ले आता हू मुझे पंद्रा भांग लेना चाहिए था ये अंटर तुम्हारा नाम क्या है? यहारा वैसे एक कलर तुम्हें बहुत सूट करता है मैं तो बस उसकी हेल्प कर रहा था और कुछ नहीं है ब्लान बन सक्सेस्फुल रहा शादी में सिर्फ पांच दिन बचे हैं तुझे डर नहीं लग रहा है मुझे और इसे तो बहुत फ्रिलिंग लग रहा है क्योंकि हमें कोई पकड़ी नहीं पाएगा पकड़ी सेल फ्लोग वो कौन जी हम बताते हैं क्या रहे छे महीने हो गए हमारा उधार कप्चुकता करेगा तुझ तेरे दोस्त हमें उल्लू बना रहा है कि तुझ दुबई में है ओचादू क्या दुबई बेचारे की बाइक गई एए बाइक की जाविका है पेट्रोल के पैसे ने दिखाने के बाइक चलाएगा मेरे नाम का सिम लेकर जो दस जार का बिल बनाया वो क्या तरह बाब भरेगा बेचारे का गिफ्ट भी गिया पैसे नहीं है और देखो आइफॉल लेकर गूम रहा है किसी ने गिफ्ट दिया था अरे किसला का पका इसने मैं इसे सिंदे की पबाइल का पिल बरूंगा चलो रहे अच्छा सुन हमें जरूरी काम है बाइ बाइ इन सब के पैसे दे चुकी थी मैं क्या-क्या उनका वो तो मेरे दोस्तों के सामने मेरी बिजजयती कर दी श्राम को पैसे लेकिन के मुझ पे मारना कि चीर्स कितना लखी है अरे बियर खरीदने के पैसे नहीं है लेकिन BMW कार में घूमने की सेटिंग कर रखी है छोड़ना सब गडबड हो गई यार मेरे पीसे ना कोई राहू बनके पड़ा है कुछ समझ में नहीं आ रहे है कुछ तो जोलच याल सरूर है यह तेरी समझ के बाहर है बच गया पता है जिन लोगों से मैंने उधारी ली थी अचानक मेरे सामने आ गए और पैसे मांगने लग गए मैं फस चुका था अब यह नहीं बचेगा है यह तो अच्छा है कि उसका स्कुरू डील है और मैंने कुछ भी सोड़ी ब आपको बताऊंगा और फिर मजबूर होकार उन्हें मुझे एक्सप्ट करना ही होगा बस फिर बैटे-बैटे में स्लम बॉय मिलियनर बन जाओ अगर तुमने मुझे तुमसर शादे नहीं करनी मुझे तुम्हारा प्लान पता चल गया है यह क्या कह रही हो तुम होशियार करने की कोशिश मत करो अगर तुमने मुझे फोन किया मिलने की कोशिश की पुलिस कम्प्लाइन कर तुकी समझ गया है मुझे तुम्हारे श्रफिंग नहीं देखनी है अच्छा काम किया वह दोनों दुबारा तो नहीं मिलेंगे अगर ऐसा हुआ तो मैं पैसे लोटा प्लाईons की अगर सुच लुची कोशिश तुमने किया मिलने किया मिलने की मुवश का तुमने किया तुमने फीघर व васतल किसने तरह आशा है तुझे तब मोस्स टालेंटेड डिजाइनर प्रियाने इस ट्रेस को देखकर तो कोई भी फिदा हो जाए अपने हुसन पर इतना गुरूर मत कर बॉइफ्रेंट तेरे पास भी तो नहीं है मेरा फार्मिली बैकड्राउंड ही कुछ असार क्या करें इस पूरे शहर में मुझे बठाने की हिम्मत किसी में है ही नहीं पूजा तुम्हें फेस्बुक पर फ्रेंड रिक्वेर्स पेजे काफी दिन हो गया है मैं ऐसे किसे एकसेप्ट कर लूँ प्लीज तुम अपसेट मत हो यह डीवीडी मैंने तुम्हारे लिए बनाई है लेते हुए शरम आ रही है तो मैं मुड़ जाता हूँ थैंक्यू सो मच इसने नहीं लिया है मैंने लिया है आपकी तारीफ पूजास यंगर सिस्टर हाइ क्या चल रहा है तुम्हारे देदी के लिए जो फेलिंग से उसे मने रिकॉर्ड करके एक डीवीडी बनाई है प्रपोस कर रहे हूँ क्या हाँ सो नो मिस्टर सॉफ्वेर हमारा फामिली बैग्राउंड सॉफ्ट नहीं है जान लोगे तो सिस्टम हैंग हो जाएगा हाइद्रबार जार मिनार में बिरला मंदर जितना फेमस है न मेरे डैड उससे भी ज्यादा फेमस है उनका नाम शंकर पटेल है और तुम्हारी जानकारी के लिए बता दूँ कि इसकी सगाई पहले ही हो चुकी है और इसका होने वाला हस्बिन मामुली इंसान नहीं है इंडिया कब आने का प्लैम है क्रिस्मस वेकेशन में आने को सुच रहे है अंकल जब मेरे लोग पैसलेने आये थे तो देवा कौने ये पूछा था देवा और कोई नहीं मैं हूँ बेवाजी मैं ये बील्डिंग इली इली नहीं बना रहा हI myself में बीटी और दमात वो डोनों अमेरिका में रहते हैं और उनकी मेहनत का पैसा है जो मैं इस बील्डिंग को बनाने में लगा रहा रहा हI तो फिर भला मैं आपको पैसे क्यों हूँ एए वो लोग जानते नहीं मैं कौन हूँ दमाध हूँ मैं शंकर पटेल का ओ शंकर भाई साब का उन्हें मैं बाद में मिलके समझा दूँगा सर इस तरह तो आपकी शादी कैंसल हो जाएगी अगर इसने आपके ससुर जी को सब कुछ बख दिया नहीं बखेगा तुम लोग अमेरिका में टॉलर कमा रहे हो और यहां बिना मेरी पॉमिशन के बिल्डिंग बना रहे हो ऐसा करने के तुम लोगों की हिम्मत कैसे हुई आज के बाद जब भी तुम मेरा नाम लोगे तुमारे कली में खराश आएगी जब भी मेरे बारे में सोचोगे तुम्हारा दिल काम उठाएगा और अगर मेरे खिलाफ जाने की सोचोगे तुम मौत का खौफ रहेगा हम मुझे भूट डर लग रहा है मैरी तुम यहाँ पहचानती हो गया यहां हम यहां तो मैं किसी को नहीं पहचानती ही है मेरी कौं हिए तुम शादी करने आयो पिलहाल तो रजिस्ट्रेशन के लिए आयो तो फिर इतना क्यों घबरा रहे हो मैंने ओफिस खोला यह तुम जैसो को एंक्रेश करने के लिए बिना डरे अंदर चले जाओ तुम दोनों बालिको बस यह प्रूब करना है इसके लिए मैं अपना वर्ट सर्टिफेक्ट लाइए लेकिन वो ओरिजनल है यह दूप्लिकेट यह वो चेक करेंगे और पुरिस वाले तो स्कूल तक पहुच जाएगे तुम्हारा रास खुल जाएगा तुम्हारे माबब यह जाएगे और शादी तूट जाएगी मेरी बेकार का टेंशन मत लो तुम एकदम सही आदमी से मिले हो यू आर इन सेफ हैंस सिर्फ हजार रुपे दे दो मैं तुम दोनों का बैंड बजवा दूंगा हजार मेरी जारी मुझे ओके है दास गुड शादी के लिए चार विटन फिर और राइने तुम तुम हारी मरजी तुम मेरे दोस्त है ना चलेंगे ना उनको याद किया नहीं कि यह दोनों तुमारी तुमारी तरफ से होगे विटनेस के के लिए मैंने दो फिक्स रखेंगे तुम दोनों कि शादी करवाने की जिमेदारी अब मेरी है छलो काम पर भाई यह जो लाव मेरिज है वो अरेंज मेरिज से बहुत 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 है थाइंक जाए दो हार दो बुके और एक गुला पोरा दुकान रूपीज 500 उनली और फिल्मों की तरह बैंग भी बजाएंगी रूपीज 500 उनली और तुम्हें पता है पड़ों का आशिर्वात भी दिलें 500 उनली एक नया ओफर भी है तुम चाहो तो एक साला तुम्हारे पैर भी दोएगा वो मैं हूँ रूपीज 500 उनली जिस दर्म को मानते हो उस दर्म के हिसाब से शादी करवा सकते हैं उसके लिए 500 सब को समझा दिया ना हम शादी को रिकॉर्ड करेंगे और तुम्हें डीवीडी देंगे इसका खर्श होगा डिसकाउंट के बाद 5000 रुपीज पर बिना किसी रुकावट के तुम्हारी शादी हो जाएगी यह मेरा कार कम ओफिस शादी के बाद तुम्हें इसी कार में साइन कर यूर कॉंसेटी सुपब सा हम जैसे लेबर्स को बहुत गट समिलता है यार प्यार का फरिष्टा मेरा दूसरा नाम है और यह मेरा अड्डा अब बिंदास होकर गर जा सकते हो थैंकियू भाई थैंकियू सुनो यार अपने बिजनस को बढ़ाने का कोई कमाल का दिस इस दे प्रमोशनल सॉंग अड्डा तो तुम उन्हें गरफ्तार नहीं करोगे क्योंकि उन्हें सजा मैं दूंगा तुमने मेरे जिन आत्मियों को अरेश्ट किया होने सौरी बोलो और छोड़ दो दीदी तुमारा वेडिंग कार्ड तयार है देखो अरे कार्ड देकर ऐसा कैजूल रेक्शन एकसाइटमेंट क्यों नहीं है बताती हूं सुधिर ने बनाया डीवीडी देखा जानती हूं वो मेरे स्कूल में था मेरा क्लासमेट वैसे हमेशा उसे साइंस पसंद था लेकिन मेरी वज़े से उसने अकाउंट्स में एड्मिशन लिया और मेरी वज़े से मेरी ऑफिस में काम कर रहा है और इसलिए मैं इस शाधी को कैंसल करके सुधिर को सिलेक कर रही हूं तो इतनी शॉप्ट क्यों है सटनली क्या हो गया तुझे कुछ महिने में शादी है तो किसी और से प्यार करती है डाट को पता चला तो मार देंगे अरे सुन तो ले मैंने एक प्लान सोचके रखा है तू बेका अटेंशन ना ले सुधिर से मिलने जा रही हूं बाबाई कैसी है अउंटी अच्छी हूं आओ प्रियाडिकी एक राकेश राकेश यह सिरी की दोस्त और यह सिरी के हस्वेंट अब यह कौन है और वह अरेंच पारण क्यों कर रही है अंकल नहीं जरूर उसे फोर्स किया होगा शादी के लिए बिचारी मेरी दोस्त कितनी तकलीफ में होगी सपरदस्ती से तेहर कर रहे हैं सीरी हाई आगे तू मैं कैसे लग रही हूँ आँटी आप लोग नीचे जाए मैं बस अभी आई लव किया रेजिस्टर मारिज करने वाली थी उसके बगेर जी नहीं पाऊंगी कहा था तो फिर ये इंगेजमेंट क्यू कर रही है उस दोके बाज की याद इलाकर मूड बद कर आपकर पहले बता मैं अच्छी तो लग रही हूँ न लेकिन ये बदला आया कैसे बेटी सीरी ब बड़ी मुश्किल से उससे पीछा चोड़ाया है तुम ऐसा क्यों कर रही हो यानि उसके प्यार के बारे में अपको पता था अंकल हाँ पता था तो आपने ऐसा क्या जादू कि वो हैपिली शादी के लिए तयार हो गई बहुत मुश्किल से समझाया उसे आज कल के बच्च इस तरह अंदर कैसे चले आ रहे हो रुक जाओ अरे मैंने का रुको अच्छा नेक्स मंडे मॉनिंग आफ फ्री हैं क्या नहीं फॉरन जा रहा हूँ कैंसल कर दीजे आपको मैरेज रिस्टेशन आफिस पहुचना होगा ठीक दस बचे इंपोर्टन काम है नहीं आ सकता आप उनकी शादि को भला कैसे मना कर सकते हैं किसके शादि आपकी बेटी सीरी की क्या रे कुछ भी मत बोल हमारी सीरी ऐसा नहीं करेंगी पता था आप विश्वास नहीं करेंगी इसन्ले प्रूफ लेकर आया हूँ यह फोटो आपकी बीटी की है ना और-ड्रस भी आपका ही है करने का यह सही रास्ता नहीं है कोई और तर्किव लगाते हैं और कौन सा रास्ता है बताओ ली चौरा है हमारी एज़ब निलाम हो रही है इससे तो अच्छा होगा कि हम लोगात मात्या कर लें यह भी गलत रास्ता है मुझे नहीं अच्छा लगा हर प्राप्लम का सलुशन है अंकल आपके प्राप्लम कभी है थोड़ा खर्चा होगा ओनी फिफ्टी थाउजन एक हफ्ते का टाइम चाहिए और काम हो जाएगा तब तक आप उसके लिए अपने पसंद का रिष्टा ढूंड़िए और इसकी तुछ एक हफ्ते में उसने क्या कि आप पता नहीं लेकिन सीरी से जब मैंने इस शादी के बात की वो बिना एक पल गवाय तुरंत राजी हो गई और आज देखो सब कितने खुश हैं मेरी मदद करन वाला वो एक भगवान का फरिष्टा था चलता हूं बेटी यह बंदा तो मेरे भी बड़े काम का लगता है यह मेरा फेवरेट वीडियो है यह होने बाला है यार कुछ तो करना होगा हम यहां साइन करो काम हो जाएगा है इस लड़की गो देखाए क्या अरे तुमारा दिमाग खराब है क्या है रुक तुझा मताता हूं मेरे ड़ाडी के गुंडे है चुप जाओ यह अर जगह ठीक से थूड़ो इस लड़की को देखा है क्या ए जाना मेंटल हम ए जा तो अपना काम शुरू कर गाये मुझे दे ओफिसर से इस पे साइन ले लेना दस मिनिट में आ जाएगा भाई पास मिन्ट में इनको मुझ पर हुश से जादा कॉन्फिडेंस इसे देखा है क्या फोटो काहा है लटकी किदर गई फोटो में तो थी अब पलट यार नहीं आई फोटो को पलटने के लिए कहा इसलिए मुझे सब गाली दे रहे थे बसे तुम लोग हो कहां से नाला सोपरा हमें इंफोर्मेशन मिली है कि हमारी मैडम यहां है हमारी मैडम को तुमने देखा है क्या। तुम्हारा इस लड़की से नाता क्या है। चाचा हो। नहीं। मतलब कोई रिलेशन नहीं है। नहीं। तु सही आध्मी नहीं है। जिससे मैं इनके बारे में बता हूँ। हेऐ! सब लोग मेरे पास आओ रहे। तुम लोग मुझसे फाइट करना चाहते हो लेकिन पहले मेरे बार में जान तो दो मेरा नाम है अभी 24 आउर्स अपने अड़े पर मिलूँगा परिशानी ये है कि मुझे लड़ाई बहुत अच्छे से आती है लेकिन मेरे दोस्त कहते हैं कि मुझे लड़ना मार पिट करना बिल्कुल भी नहीं आता अब मुझे लड़ाई आती है या नहीं आती है इसका फैसला तुम्हें करना है आजाओ हर हफते कोई ना कोई लफ़णा जरूर करता है मेरी तु सुनता ही नहीं अपने बंदे को कोई मारता है क्या मेरी कार को कैसे चुपा दिखा कैसे मैंने पंच मिस कर दिया लड़ा ही नहीं आती ना तेरे साथ ऐसे होना चाहिए तू इसी के लाइक है और रुक जाओ अरे रुक जाओ ओना या यार जरा होल्ड करना तुम लोग ठग गया होगे ना जरा ब्रेक लेलो कोई इसनू सेनू यह एक आउन पे सबको कोई डिंग प्लाओ हथियार नहीं लाकर हम लोगोंने बहुत बड़ी कलती कर दी यार पहले तो इसने धोया अब हमें कॉल ड्रिंग पिला रहा है निकल लेते हैं क्या यह मेरी इज़त का सवाल है चाहे जो भी हो जाए हम लोग हार नहीं मानेंगे हलो जी मैं प्रिया बोल रही हूँ आपसे दो मिनिट बात करनी थी कोई इंशुरेंस नहीं चाहिए किसी कलब में मिमर्शिप भी नहीं चाहिए और नहीं क्रेट कार्ट चाहिए रॉंग नंब अब वो हमसे किसी भी हाल में नहीं बच पाएगा तो आप तुमनों रिफ्रेश्ट हो ना हाँ रिफ्रेश्ट है चलो सब पोजिशन ले लो सूपर क्या भाई तुम इसमें शामिल नहीं होगे क्या मुझे चोट लगी है ना मैं रेटायर हाठ हूं बहुत होशी यार पतली गली से निकल लेगा जा तू जाके अराम कर शुक्रिया भाई चलो हो जाओ शुरू भाईया आप मार्क से हिल गए इसारा क्या है भाईया क् तो मांग पर है क्या हुआ तुम दे अखूंग गूम कहीं क्या हो खूर निकल रहा है तूरे टायर हट हो गया तू जा और उसको अंदर भेज अच्छा वो आपको बुला रहा है भाई अवेगदे तुझे जरा भी अन्दाज भी अन्दाज कि मैंने इसकेज क्यों बनाया था ताकि उसकी मार खाने से बच सकूँ यह मेरे बस की बात नहीं है और ना ही तेरे बस की बात है चल मालिक को फोन करके बुलाते हैं है किसकी हिंबत है जो मेरी बेटी की शादी करवा रहा है वो रहा ऐसा लगता है हमारी मेडम का दोस्त है और उनकी शादी यही करवा रहा है इनके सामने मेरी इमेज को खराब कर रहा है इस टकले की बात मत सुनदा अंकल आपसे कुछ जरूरी बात करनी है आप मेरे साथ आईए अरे यार दिखने में वो बहुत खतरनाक लग रहा है टेंशन मत लीजिए चलिए दर्वाजा बंद कर दिया पता नहीं माली के साथ क्या करेगा क्या है बोलो आपकी बेटी ने अभी शादी का फॉर्म भरा अंकल और इसमें मैंने उसके मदद की और जब तक मैं आपके पास आता यहां कहानी ही बदल गई ज़्यादा सोचने की जरुत नहीं आप मेरे साथ तक डील करेंगे क्या जीते रहो बेटा अरे माली को क्या हो गया हसते हुए बाहर निकल रहे हैं उसने कोई जादू किया होगा अचा सुनो बेटा संडे को मेरे घर पर लंच पर जरूर आणा ठीक है जरूर आऊंगा सब ठीक है आजाओ टेंशन लेनी की जरूरत नहीं है मैंने सब समाल लिया है तुम्हारे पापा राजी है खुशी-खुशी घर जाओ चलो बेटा हमें शादी के तयारियां करनी है अरे जाओ ना चलो चलो रहे तुम मामूली आदमी नहीं हो बाप हेलो इतने शोक में क्यों हो अभी फटाक से अंदर जाओ और शादी की डेट देख लो कब की है मैं चलता हूँ अब कहां जा रहे अरे फिक्र मत करो जाओ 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 ना तुने उसे क्या कहा जो वो मान गया अरे भाई मैंने उसे साफ सब समझा दिया क्वार्टर तो छोड़ो वार्टर के भी पैसे नहीं हमारे पास प्लीज इस शादी के लिए मान जाए और हमारे बिजनस को हिल्प कीजे शादी पक्की हो गई पांच हिजार रुपे मिलेंग तुने इधर चूदिया यार किदर मेरे दिल का तेरे चलोड़ों को दूस से दोना भी कम होगा यह अभी मैं तेरी पोट्रेट साइज तस्वीर भगवान के पास रखूंगा लेकिन फोटो में कल खिच रूँगा तेरे जैसा एक दोस्ती काफी है तुने आज मेरा दिल जी अरे मेरी गड़ी लेट हो गया वह बेचारी मेरा वेट कर रही होगी तुम्हें दिखाई नहीं देता क्या सॉरी गल्ती से हो गया का सॉरी जान मुझ कर टक रहे ना भाला में ऐसा क्यों करूंगा मुझ जैसे खुबसूरत लड़की को जिन्दगी में कभी नहीं पाओगे इसलिए चीप ट्रिक्स अपनाते हो थोड़ा जरुवत से जादा नहीं कह रही हो शुरू ही कहां किया है मेरा फैमली बैग्डाउंड नहीं जानते एक मिस्ट कॉल से तुम्हारा मुर्डर करवा सकती हूं यार तु कितनी अकडू है अगर और कुछ कहा ना तो श्राप दे कि अगर करता हूं वह लड़की यह अकडू ना हो। अभागवान इसका फोन नहीं बजना चाहिए आयो प्रिया है आजाओ वह चीप लड़का मैं ही हूं तुम्हें देखकर लगता नहीं कि तुम्हें कोई प्रॉब्लम है और होगा तो तुम्हें खुद ही क्रेट किया होगा प्रॉब्लम मुझे नहीं है मेरी दीदी को है हाल ही में वो किसी के प्यार में पड़ी है और तुम्हें उसके लब को ब्रेक करना है हाँ लेकिन उस काम के लिए तुम्हारे पास सिर्फ एक हफते का वक्त है 75,000 देने को तयार हूँ डीलो के मैं जाती हूँ तुम्हारा रेट 50,000 है बात यह है कि मुझे टिप्स देने की बच्पन सियादत है हलो मिस तैंक्स कहने कि तुम्हें कोई ज़रुत नहीं फर्माल्टीस अच्छी नहीं लगती मुझे काम पर लग जाओ अब मैं कुछ बोलू मुझे ये नहीं करना क्यों? रेट सही नहीं लगा गया तुम सही नहीं लगी तुम्हारी बॉड़ी में मटन कम गुरूर जादा है तुमसे तो कोई सीधे मुझ बात भीना करना चाहे वेरी गुड इसे मेंटेन रखना बेल पे कर देना बाई तुम्हें लगता है तुम बड़े तीसमार खान हो गया दीदी का प्यार तोड़ने के लिए तुम्हारी ज़रूरत नहीं है उसके लिए मैं ही काफी हूं आल दे बेस्ट काम पर लग जाओ चल निकलना अब इसे कैसे कन्विंस करूं दीदी प्रोजेक्ट वर्क है नहीं यार लाइफ वर्क है लाइफ वर्क मतलब इसे कहां रुखू मैं इसे मैं पापा के पिलो के निचे रख देती हूं जब सोने आएंगे तो देख लेएंगे नहीं अगर नहीं देखा दो कहीं और रखती हूं तो क्या है ये बापा मुझे माफ करते ना मैं किसी और से प्यार करती हूं और उसके साथ सिंदकी कुसारना चाहती हूं ये क्या है तुम भाग कर शादी करोगी पागल हो गई हो जब लव होता है तो पागलपन होना जायर्ज है उन्हें कनविंस तो नहीं कर सकती इसलिए ये लेटर लिखा है ऐसा किया तो डाट तुम्हें कभी माफ नहीं करेंगी हाँ मेरी प्यारी गुडिया तु टेंशन मत ले वो तुससे ज्यादा मुझसे प्यार करते है ये तो तु जानती ही है वो मुझसे खफा नहीं रह सकते तस दिन में उनका फोन आजाएगा तेखना आज से रिली डाट से बढ़कर वो लड़का हो गया है ये सोचते ही मुझे डर लगता है मुझे प्लीज एक हफते का टाइम दे डाट और जीजा जी को मैं कन्विंस कर लूँगी ये लव मैरेट सिक्सेस्फुल होगी ठीक है ना बरोसा करना प्रॉमिस ठीक है ट्राइ कर ले लेकिन अगर उनमें से कोई नहीं माना तो मैं ये लेटर देखे भाग जाओंगी अब उसकी अलावा कोई चारा ही नहीं बचा एक्सक्यूज मी आम सॉरी हमारे बीच डील नहीं हुई फिर डिस्टब क्यों कर रही हो हम लड़कियों की तो आदत ही होती है ज्यादा बोलने की तुम बेकार मिक्ता सीरेज क्यों हो रहे हो जो हुआ उसे भूल जायो ना अच्छा कल तक तो तुम्हारे तेवर थोड़े अलग थे आज कर रही हो ऐसी हूं मैं क्या करूं कहो ना की ज़रूरत है बॉडी लैंग्वेज चेंज करके तुम मुझे कन्विंस नहीं कर सकती लाड़ा आप यहां है सर तुम यहां क्या कर रही हो आप यहां पर है और मैं आपको हर चुके ढून रही थी मैं कुछ परसनल काम कर रहा हूं देख नहीं रहा क्या बाहर वेट करो इंतिसार करने का टाइम नहीं है काम शुरू कर दो ना आपको आपको नहीं तुम मुझे खतम करना चाहती हो तुम से पीछा चुडाने के लिए क्या करना पड़ेगा पीदी के प्यार का ब्रेक अ तुम्हारे टॉर्चर सहने से अच्छा है उस काम को अंजाम देना लेकिन इस काम के लिए एक राक लूँगा और मेरे मेंटेनिस का खर्चा भी तुम समालोगी ओकी देखो मेरे कुछ रूल्स हैं पसंद नहीं आने पर भी पॉलो करने होंगे ठीक है तू तो गई अब देख तुझे कैसे न चाता हूँ रूल नमबर वान मैं जो कहूं वही करना होगा अपना दिमाग नहीं दोडाओगी नहीं दोडाओगी वैसे भी दिमाग है कहां वो तो वक्त ही बताएगा रूल नमबर टू जो भी इन्फोर्मेशन मागूंगा सच बताना होगा कोई सवाल नहीं करोगी नहीं करूंगी मे काफी हैं पैसा फेको तम आशा देखो यह रहा अद्वांस तुम टेंशन मत लो उन्हें पहले अच्छे से अब्जर्व करना होगा बागी सब मैं समाल लूँगा तुम बस मुझे फॉलव करो लोगा नी दीदी का प्याब नाकामयाब करने में मुझे कामयाब ही देना तुम कितना अच्छा जोग करते हो वह तो बड़े प्यारे लग रहे हैं जो भी हो डेक अप करवाना ही है वरना वो अपनी जान से हाथ दो बैठे लिए इस कहानी में वाइलेंस भी है मुझे जादा कॉंसेंट्रेट करना होगा अब रहने दो वो गए तुम्हारा सेंस ओफ यूम भी ना हो दीदी तू सोनी जाना हूं आसम चोड़ो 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 मोवी के लिए लेट हो रहे है चलो चलते हैं सुधी टायर पंक्चा हो अब हम वक्त पर नहीं पहुच पाएंगे इसमें कौनसी बड़ी बात है तो काम के बाद दीदी रोज इसी रेस्टरॉम में आती है क्या के रहे को सुनाई भी नहीं दे रहा अभी सुनाता हूं कैसे तुमरा पॉन देना मेरा पॉन यह लोगी कर शाफ कर रहे हैं तुम उन्हें अबसर्ब करो और मैं पेट पूजा करता हूं उनकी बात है सुने दो मेंट रुक जाओ मेरा फोन नहीं तुमारा फोन सौरी सौरी से काम नहीं बनेगा मैडम जी वो फोन बहुत महेंगा था पैसे दो चलो सर बिल ब्रदर मैडम जी अगर बिल देंगी तो तुम्हें शर्म आएगी क्या नहीं से उन्हें दो उन्हें दो ना मैडम जी बिल भरते वक चैरा क्यों उतर जाता है हमारा वालेट छोटा सा है तुम इतना बड़ा परस रखती हो तो खोलती क्यों नहीं हो फोकट का खाने का आदत है जहां भी जाएं बॉइस ही बिल बरेंगे ऐसा सबने रूल बना कर रखा हुआ है तुम्हारे कोई गोस्ट्रिंड है क्या कैसे होगी देखा नहीं तुमने मैं अब तक कोई बिल नहीं भरा मैं लड़कें को इंप्रेस करने की कोशिश नहीं करता पूरी लाइफ यूहीं वेस्ट करोगे मेरी हालत तुमसे कई गुना बहतर है कोई लड़का चाह कर भी तुम्हें इंप्रेस करने की कोशिश नहीं करेगा ऐसा क्यों मुझ में क्या कम यह बताओ लड़कियों कर सिर्फ खूबसूरत होना काफी नहीं है देख उनके पास थ दीदी का मेसेज है उन्हें है अगर टाइम खराब हो तो कोई क्या कर सकता है यह एडिया तो फिलाल मेरे काम का नहीं आया लेकिन तुम आ सकती हो मेरे मतलब सौर पर दो मुझे पेटूल भराना है हजार उपर क्यों क्योंकि तुम मेरे काम आओगे लेकिन कहां चलो कुछ क अगरे मेल जाज़ेस भी होंगे उनका टीस्ट कैसा होगा मुझे कोई आइडिया नहीं है तो इसके अंदर मेरे सारे ड्रेसे हैं तुम्हें कौन सा पसंद है वो बताओ कॉलेज में मेरे अलावा यह काम्पेटिशन कोई नहीं जीत सता ओओ एक्सपोस दोने के लिए पैसे यह द्रेस कैसा लगा बहुत अच्छी है दूसरी वाली ट्राइब करती हूँ और यह वाली कैसी है उससे भी बढ़िया है एक और ट्राइब करती हूँ यह द्रेस कैसी लगी बहुत बहुत एक्स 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 है तुम्हारी बोलती बन मतलब यह द्रेस पैस्ट है यह द्रेस फिक्स अरे यार मैं यह क्या सपने देखने लगा अभी क्लाइन के साथ कंट्रोल करना होगा काम पर कॉंस्टेट करना होगा काम अ तुम्हारी फिर तेवर बदल गए प्रिया यह सब क्या है दिखाईन देता खाना पर उस्रही हूं यह लो यह सब को सामर्दो ज़रा चावल देना अभी अग्सामर्द मैं यहां क्या कर रहा हूं मुझे नहीं पता लेकिन तुम्हें तो पता होगा हर साल इस दिन वो गरीबों को खाना खिलाती है आज उसकी मां की बर्सी जो है मुझे इस तरह देखकर तुम्हें शौक लगा होगा ना मैं अपनी मॉम को बहुत मिस्स करती हूं उनके लिए जितना भी करूं कम ही होगा मेरे डिलिवरी के टाइम थोड़े कॉम्प्लिकेशन्स हो गए थे डॉक्टर ने कहा कि हम दोने में से किसी एक को ही बचा पाएंगे डाट तो मॉम को ही बचाना चाहते थे और मॉम मुझे बचाना चाहती थी इसलिए मॉम ने अपनी जान की गुर्बानी दे दी पैदा होते ही हर बच्चा रोता है और परिवार वाले हंसते हैं लेकिन मेरे पैदा होने पर मेरे साथ पूरा परिवार रोया था मुझे तुनका चेहरा तक याद नहीं उनकी मुस्कान भी याद नहीं मेरी वज़े से मेरी मौम नहीं बच पाएं मैं उनकी मौत की जिमेदार देख वए रोज किसी और के पैसे से पीना अच्छी बात नहीं होती हम भी किसी की शादी करवाएंगे अब ऐसे कवाएंगे जैसी अब कुछ भी नहीं हो सकता कार्टिक मैं जा रही हूं मेरे पापा कभी नहीं मानेंगे जैसी जस्ट वेट सोचो दुनिया में इतनी सारे लड़किया हैं मैंने तुमसे ही प्यार क्यूं किया अरे ये मुझे क्या पता तुम बताओ दुनिया में इतने सारे लड़कें तो फिर मैं तुम्हारा वेट क्यूं करूं I'm sorry मैं जा रही हूं जिसी जिसी रुख जाओ देख भाई इसे लव प्रॉब्लम है अमें मदद करनी ची अंट चल हलो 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 क्या प्रॉब्लम है उसका बाप मेरे लिए प्रॉब्लम है उन्होंने क्या कहा शादी के लिए तयार नहीं है और यह मैडम जी पहले तो मान गई थी और आप ना बोल रही है पहले मेरे साथ भागने को तैयार थी अब बोलती है लेठ हो गया अरे तुम हमें जिर्फ 5,000 रुपर तो तुम्हार काम हो जाएगा पांच हजार में काम हो जाएगा पांच मिनित में हो जाएगा पांच हो जाएगा तो ने शायद यह घर बोला था सेविन भाई जी है या सी है मुझे याद नहीं आ रहा है अगर कोई लड़की किसी लड़के को बीच राह में छोड़ देती है तो यही नमबर होता है पूरे शहर में फेमस है पिलकुल सही करे हो I love you करते उसके बाप का नम किया सुधाकर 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 तुम लोग सब यहीं रुकना है मैं उन्हें समझाओंगा मैं उन्हें मढऊंगा जरा तुझी तो हाथ जोड़ूँगा पर पढ़ जाओंगा लेकर आगा नहीं पीच में कोई बीच में नहीं आगा मैं केरो लो मैं उन्हें कर लूँगा तुम बिल्कुल फिगर मत करो कोई बीच में नहीं आगा पाद्सुम कोई बीच में नहीं आगा पाद्सुम पाद्सुम मैं बाद्सुम मैं बाद्सुम पहले बॉल से और फिर बैट से खेलते हैं अरे मैं वैसा नहीं हूँ भाई क्या फर्क पड़ता है यह बाप भाई नहीं है क्या बाप भाई क्यों चाहिए मैं हूँ लो और मचाओ यह मेरी इचे तुछ ले अरे सुधाकर ये सब तेरी आज़े हुआ सुधाकर सुधाकर ये नहीं वह वाला नंबर में मस्ता करती हो गई बताएगा अखिर अंदर हुआ क्या है उसने मेरे जवानी को निचोड करेंग दिया उसने मुझे कहीं बूद दिखाने लाइक नहीं जोड़ा जरा खुल के बताना क्या हुआ कहानी शुरू होती है जब हम यह आये ते और टर्वासा घटकटा था सुधाकर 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 चलना आज तुम्हारी देदी यहां आने वाली है, यह क्या पागलपन है, अपने प्यार को साबित करने के लिए लोग यहां इती दूर आते हैं, प्यार का दूसरा नाम ही पागलपन है, यह उसका सबूत है, छोड़ो इस बकवास को, अच्छा, मुझे तुम्हे एक बात बतानी है वो अपनी पहली किस की प्लानिंग कर रहे हैं, यह बात है, तो हम यहां क्यू है, चलो यहां से चलते हैं, हमें उन्हें रोकना है, हम काम्याब नहीं हुए न तो बुरे भासेंगे, दिख दिखो वो आगे, चलो चलो, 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 यह लोवर्स ने बनाया है, इसलिए इस स्पॉट कहते हैं, वाव, आच यह तो बहुत प्यारा लग रहा है, वक्वास है, उन्हें किस नहीं करना चाहिए, रोको ने, रोक जाओ, मैं कुछ करता हूँ, हेलो, मज से दूर के बाग रहा है तो, कौन बोल रहा है, मैं बोल रहा हूँ, मोटा मार्केट का रहा है, रांग नंबर, उन्हें रोकना है, क्या किया जाए, कमान अभी, कमान, अरे, तु मुझसे ऐसे लिपट के हो रही हो, क्या करना चाहती है, इतना कस के हग मत करो, मैं सास निले पा रहा हूँ, अरे, कोई देख लेगा हमें, मेरी बात मानो, मुझे लब बाइट को दे रही हो, अरे, प्लीज, क्या कर रही हो, अगर तु मैं सही करती रही ना, तो मैं बेकाब हो जाओंगा, यह जगह सही नहीं है, चलो यहां से, रुको ना, ओहो, उन्होंने किस कर ली, अरे, देखो तो, वो लोग जा रहे है, अरे, यार, मुझे क वरे तो, पथे रहे हों, अरे, तो नहीं कितनी प्रब्लम हो जाए गी, अरे, सुनों, टेंशन में तुम्हारे शकल बिगड़ जाती है, तुम्हारे टेंशन मेरी टेंशन है, कल वो लोग अलग हो जाएगे, क्न वे बाइक के आता हू, तुू me रूखा यह लुट चालो फंगा, मेरी दीदी से प्यार करता है कहा जा रहे हो कौन है आप लोग क्यो, समझ मैंने या रहा मेरे जैसे स्मार्ट कोई देख रहा है आप है इची, क्या कर रहा है तुए, चेन को अंदर डाल मैं इस गाप का सरपांच हूँ आप इतनी दूर यह बताने आए अजाक बंद करो, वरना अच्छा नहीं होगा अरे बाबा, इतना बड़ा पत्थर था और उस पर लिखकर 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 इसे इतना छोटा बना दिया अब मैं और से नहीं करूँगा तुम शेर के जोड़े यह लुकाची भी लुकाची भी करने आते रहते हो संस्किति के नाश करते हो और हमारे गाउं का नाम तक बडल दिया अब इसे बुलाते हैं लवर्स होट स्पोट सर आपको गलत है में हूई हम लवर्स नहीं है यानि कि लवर्स नहीं होकर के भी यहां चले आए तुम जैसों को तो कभी माफ नहीं करना चाहिए पूरी तरह खत्प कर देना चाहिए मेरे पास एक सब बरता स्थियार है तलवार आ जाती है क्या पॉकेट में शादगन रखिया तुम्हारी शादी इसी वक्त करवाऊंगा अरे प्रिया प्रिया अधुआ एक शब भी मत बोलना जानते हो मैं कौन हूँ शंकर पटेल की बेटी और देवा जी की साली यह नाम तो जाना पेचाना लगा यह वही है मालिक जिसने आपकी दो एकर जमीन पर कबजा कर लिया था मुझे उसी की तलाज थी भाग दिका बेवकुफ तुम्हें के लगता है तुम्हारे घरवाले अनना हजारे की टीम में है माफिया के टीम में हैं उनके दुश्मन सादा होते हैं इसका एकी सलुशन है हमें शादी करनी हो की और कोई रास्ता नहीं है इतना सीरिस होने की ज़रूत नहीं है सार आप बहुत अच्छी आदमी लग रहे हैं दो बार वो कैसे हैं आवाने दो रहा है चलब पहली वाइब जो थी ना वो तो एक साल भी नहीं टिकी मुझ फिर आके अपने माय के चलिगी मैं आपका दर समझता हूँ आगे क्या हुआ दूसरी शादी करनी पड़ी फिर से शादी की वैसा होता तो अच्छा होता वो तो मेरे साथ ही रहती है और डेली मुझे शोर्चर करती है यार आप लवस को शादी की सजा क्यों देते हैं अब मेरी समझ में आया लेकिन येकीन मानी हम लवस नहीं है हम तो दोस्त भी नहीं है तो फिर यहां क्या घास काते हैं हो तुम लोग आपके सर की गसम खाता हूँ बेटा तुम मुझे मेरे दिल की गहराई तक चुगया है लेकर मुझे प्रूव करना होगा कि तुम दोनों लावर शवार नहीं हो बस एक मौका दूगा हम तुमें एक ही मौका मेरे लिए काफी है प्रिया एक प्लान बदाता हूँ चुपचा फॉलो करो सर जी जब देखो तो पैसे घमण दिखाती रहती है अब तो आपको विश्वास हो गया ना सबसे उम्दा तरीका है क्या मुसीबत है बेटा मैं तो तुम्हारी शादी करवा के रहूंगा ला सर जी सर जी सर जी एक और चांस देजिए ना प्लीज ओके दिया प्रिया हां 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 मुझे तुम से अपने दिल की बात कहनी है हमें मिले साल बर या महिना भर भी नहीं पर ना जाने क्यों ऐसा लगता है हमारा रिष्टा जन्मों का है ये सब मस्ती ये खुशियां मेरे जिंदगी भर की मेमरीज बन चुकी है तुम मेरी हर सांस में हो मेरी हर धड़कन सिर्फ तुम्हारा नाम लेती है जब तुम्हें देखता हूँ तो लगता है कि सपना है जो मेरे लिए सजाया गया है जब पास नहीं होती हो तु तुम्हें ढूंडता हूँ बै तुम्हारा साथ आखरी दम तक नहीं छोड़ूँगा तुम चाओ तो चान तारे सब कुछ तुम्हारे कदमों तले बिछा दूँगा क्या तुम मुझे सिर्फ एक मौका दोगी हुटजा रहे बेटा हुटजा अब क्या तुम्हें रुलाकरी दम लेगा अम्शोर इतना प्यार तो कोई किसी से नहीं करता ये तो बिल्कुल वैसी लवस्तोरी है जैसे लैला मजनू सलीम अनार कली पता है न उन समके क्या हुआ ताइम वेश्ट मत करो घर जाओ एए देग उस बतन के पीछे कोई आया जो लिप्चिप कर रहा है चलो देए बेटो रूप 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 आयो यहां क्यों लेकर आयो भारे साथ यहां तोड़ा टाम स्पेंद करना यहां चाहती हूँ पुब में? बड़ा मज़ा है, फूल नाइट एंजॉय करेंगे रुके सर्थ, तुड़े इस हिप-प नाइट, यह ड्रेस नहीं चलेंगे विकारी लग रहे हैं क्या? चिल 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 चिल, इस देर अड्रेस को? या मैम ओके, वी बोथ नीड़े इड यूल गेट इंसाइड इन के ड्रेस कोड obten एकुमटे लिए? यूनिफ़ॉम पैन के पॉब में वा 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 वौ इस बखवा से ड्रेस के लिए, वो लोगutral लेते हैं 2,000 वो भी सिर्थ एक हुम्टे के लिए तूम जैसे अमीरों को यह अच्छी तरह लूटते हैं ए मैं ज्रिंक नहीं करती हूँ वैसे भी यह तुमारे लिए नहीं है मेरे लिए है थोड़ा ज्यादा महेंगा लिया क्योंकि बिल्टुम पे कर रही हो मैं यह नहीं करता हूँ तुम म्यूजिक नहीं करो चीर्स क्या वा तूमेट? क्या वा तूमेट? आज मैं कितनी खुशूप कैसे जाहिर करूँ कुछ समझ नहीं आ रहा पेट में गुद्गुदी सी होने लगी है गुद्गुदी मतलब? तुमें समझ नहीं आ रहा एक अलग सी केक लग रही है यह पियो और केक लगेगी यह बात है हुम् हे अरे हुम् ऐसा तो कुछ नहीं हुआ दोस्मेट इंदजार करना होता है ऐसा रोने लगेगा वेटल चार पैगवर लाना यह कहां गई हे अरे रुक जाओ या आप कहां जा रही हो तुम्हें प्यार के बारे में कुछ बता देए Shar interaction चलो चलोव चलोव पर ऐस हों इंदम स्क्राप कर दो नशेर पर нет और यह तुम स्क्राप तुम्हें हो या शोड़ दंदर रिख्लंद को था है पालो या आऩ द्याव आया निया ज्स्याव में तस अब दो बंच्रेंग क्या क्यों है? अच्छो होना हो जाए तुम्हारे को अब बाइपर बैठो प्रिया सॉरी मुझे पता है तुम बदल चुके हो इसलिए कोई बात नहीं कैसे कैसे पता कि मैं बदल कि हूँ आज पप का बिल तुमने भरा है ओ तैंक्स अभी आज की रात में कभी नहीं बूलूगी गुट नाइट गुट नाइट अज़ जाना है वह दूर है अज़ कोई करें ने नहीं चूट देते हैं अभी को फोन करके बता देती हूं वो फूर कहा है ज्यादा है मोरा? ज्यारा बजरा माडम हाँ? डिदी कहा है? वो तो सुभाही कहा है निकाले कोड तुम्हें कितनी बार फोन किया? वो रिजॉट आ चुके है अभी तुमसे कुछ जरूरी बात कहनी है जरूरी बात बात में मैं अपना काम कर लो ओके बाए बाए तुमोन अभी तुमोन अभी मैं पे करती हूँ प्लीज प्लीज नहीं प्लीज इस पर मेरी तरफ से यह मुझे तुमने क्या समझ रखा है सुधिर तुम्हें मैंने उस दिन किस क्या कर लिया तुमने मेरा क्यारेक्टर हे लूज समझ लिया और सोचते हो जो मन में आएगा वो करोगी क्या मैं एक चीप लड़की लगती हूँ पुझा यह मेरी पर्स में कैसा है मुझे नहीं पता सार नमस्ते रून बुक करने वालों को एंट्री फिस नहीं लगती सर यहां पुलिस का टेंशन नहीं आपने फोन करके मुझे परैशान कर दिया मैंने सारी आने से पहले तुमने सारी तैयारिया कर रखी है क्या हो आपने तो समझ में नहीं रहा है नहीं पुझा अगर तुम पर और विश्वास किया तुमों मैं और बेवकुम पर नहीं तो मुझे Um प्र आपन व्रेस टेके आ और Hey PurPlan काम कर गया अभी, हे प्रिया सक्सेस, तुमारे दीदी का प्याँ तूट गया, ये, कोड अभी तुमने सब गढ़बड कर दी हां दिल तोड़ते वक्त एक बार भी दर्द का इसास नहीं हुआ क्या तुम्हें फीलिंग नहीं है तुम्हें भाफ़ीस दिल भी नहीं है ये क्या वाक्वस कर रही हो ये काम तुमहीने तो दिया था अरे मैं तो बिनमा की बच्ची कि नहीं दलनी का नाटक तूनना तुन नाटक करना मेरा नहीं कोई नाटक करते होता है जिन्दगी भर ऐसे ही डाटक करते हो तुम मेरे बैलेंस पैसे दो और निकलो से तुममें तो फीलिंगस्टंप की कोई चीज यह लो मेरा डेबिट पर दूए प्रिया इसका पिन्नमद नहीं बताए तुम्हें यह नहीं बदलेगा दीदी हमारा प्रेक अप हो गया है तुम्हें तो कोश्च होना चाहिए हम अलक हो गया है तुम्हें और कोशिश करने के ज़रत नहीं मेरा प्यार हार गया है यही मेरी किस्मत है तुमसे कुछ कियाना था प्लीज मुझे कुछ देर के लिए अकेला चाहुड़ दो अभी तुमने सब करवड कर दी तुम्हां पर दिल भी नहीं है नाटक करना मेरा नहीं तुम्हारा काम है अब मेरा काम है तुममिंसां नहीं हूँ रिए्चरा हो एक पमपेठो और पमपेठो अब प्लाए र्ण अब बेटी प्रिया यहां क्यों सोरी हो तुम देखो ना यह लेटर मुझे रूम में मिला तुमने मेरा रेडिंग ग्लास देखो देखा किया उसके बगएर मैं यह पंड नहीं पा रहा हूं बेटी नहीं देखा दाड अच्छा थीक तुम ही ज़रा इसे पढ़ दो दीदी यह लेटर छोड़कर भाव किया है क्या हूँ आप पहले बैच आए डार मैं चाहिए क्या हूँ बात क्या तुम इसे पढ़ती हूं नहीं रही पढ़ती हूँ आप बैच आए नहीं एक मिनिट अभी आई अभी आई बाग गई दीदी तुमने बिल्कुल सही काम किया परना मैं जिन्दगी भर अपनी आपको माफ नहीं कर पाती हापी मैरेड लाइफ दी मैं यहां कोई भी रीजन देकर मैनेज कर लूंगी दीदी एक ज़रूरी बात बाहर अभी ज़से छोलर होते हैं उनके चाहर में गलती वो किसी के साथ भाग गई है और मेरे लिए उसने ये लेटर छोड़ा है ए चलो उसे ढूंडते हैं रुग जा उसे कहीं भी ढूंडने की कोई ज़रूरत नहीं है उसने जिस वक्त इस घर से बाहर कदम रखा उसी वक्त वो मेरे लिए मर गई मैंने तुमसे वादा किया था कि मेरी बेटी तुम्हारी बीवी बनेगी और मैं वह वादा नहीं को हुआ है बेटी प्रिया तुम भी किसी से प्यार करती हो क्या मैं किसी से प्यार नहीं करती डैड अगर तुम्हें कोई अतराज ना हो तो तुम देवा से शादी कर लो ठीक है ना जैसी आपकी मरसी देखा देवा मैं एक बर सुवान दे देता हूं तुसे हर कीमत पर पुरा करता हूं प्रियों हो करता हूं हेलो दीदी आरे तुम हो कहा मेरी शादी हो गई और मैं बहुर खोश हो कॉफी तु रहका रही हो सिंगापूर में वैसे डैडी केसे है ठीक ठाक ही है तु चली गई तो मेरी शादी अब जीजाजी से करवा रहे है तु हमेशा कहते थी न उनसे शादी करने वाली लखी होगी वैसे डैडी की मुझे बहुत याद आ रही है जरा उनसे बात करवा देगी रैट फोन हलो मैंने जो अपका दिल दुखाया उसके लिए सॉरी डैडी टाइम पर टैबलेट्स ले लीजेगा और ज्यादा टेंशन मत लीजेगा मुझे पसंद नहीं आएगा फोन रख दो येलो सब सुनने के बात काटने का क्या फाइदा अभी अभी कहा को याई अभी लड़की दस बार कह रही है कि उसका नाम स्वाती है स्वाती है फिर तुने प्रिया क्यों नहीं का आजकल तेरा काम पर बिल्कुल भी धान नहीं है पता नहीं क्या हो रहा है तुझे मुझे भी कुछ समझ में नहीं आ रहा है उस लड़की ने क्या जादू कर लड़की बस बहुत हुआ इसका जवाब ढूड़ना ही होगा तब तक तुम लोग समा लो अरे जा रहा है तु हाई प्रिया तुमसे कुछ बात करनी है हमारी डील खतम हो चुकी है डिस्टब बन करो डिस्टब मैं नहीं कर रहा हूँ तुम कर रही हो समझ में नहीं आया, कल फिल्म देखने गया था, आसम कॉमेडी थी उसमें, सब लोग फिल्म देखकर हस रहे थे, सिवाए मेरे, मैं तो बस यही सोचता रहा, अगर प्रिया यहां होती, तो कितना एंजॉय करती, और बस यह सोचते सोचते फिल्म खत्म हो गई, लाइफ में त आई हेट यू, चलो मेरे रास्ते से हट जाओ, तो मैं कौन सा प्यार करता हूँ, जा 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 चलो हवा ने दो, तुम्हारा ही बैड लख है, मुझे मिस कर दिया, जा बेबी, कहां तक जाओगी, एक ना एक दिन तुम्हें प्यार करवा के रहूंगा, तुम जानते हो यहां क्यों बुलाया है तुम्हें, आज ही यहीं पर फैसला होकर रहेगा, शर्मामत, आई लव यू, बोल दो, तुम्हें गलत फहमी है कि यह प्यार है, तुम्हें नहीं कर सकते, तुम्हें तु बस ब्रेक अप करना आता है, तो तुम्हारा मतलब है, यह फिलिंग प्यार नही मैं हूँ ही खुबसूरत मुझे देख कर अच्छे अच्छा कि नियत किसल जाए तुम मेरे बारे मैं सोचती क्या हो मैं तुम्हें कोई चीफ सवार करता हूं तुमसे पियार नहीं करता तुमसे मैंने पेट्रॉल के पैसे क्या मांग लिये तुम ने तो क्या एक्टर साटिफ तुम्हें लगता यह मेरा इंपैश्वेशन है ना लेकिन मुझे लगता यह प्यार है बहुत बड़ा कन्फीजन है यार ठीक है हम दोनों में से एक को साबित करना होगा तभी यह कन्फीशन दूर हो पाएगा जो करना है करो गुडबाई अरे बाबा भाग क्यो रही हो तुम जैसी प्यारी लवर को मैं मिस नहीं करना चाहता है हाँ आज जाके रेस्ट करो हम कल से शुरू करेंगे ए रुक ना पहले में लाद मारूंगा है रुक ना अच्छा सुन बहुत दिन होगे पीने का मन कर रहा है कोई ना कोई ज़रूर मिल जाएगा अच्छा बहिया बहिया मेरा लव मैटर सौल कर दो बहिया पैसे का टेंशन मतलो एक लाख रुपए दूँगा एक लाख रुपए दूँगा एक लाख रुपए कंट्रोल मेरे भाई तुझे पीने का मनता एक लाख रुपए मेलेगे सोच ना इस बार उसके बापको तो छोड मैं तेरे लिए उस तेरे प्यार के लिवानी हो गई हूं मैं मुझे एक बात बता हो तुम मुझसे बहुत प्यार करती हो इतना कि तुम्हारी सांसों में खो जाने का मन करता है वाँ बाप रे बाप रे बाप तुम तो कोई मामुली लड़की नहीं लगती हो तुमने तो जो कल रात मैंने चड़ाई थी वो भी उतार दी है तुमें किक मारने के लिए मुझे पहले खुद को किक मारनी पड़ेगी एक बंदा नीचे खड़ा है जो तुमसे बे इंतहम मुहबबत करता है सोच रहे कि तुम यहां म्यूजिक सुन रही और उसे याद कर रही हो लेकिन तुम तो यह किसी और के साथ रासे ला खिल रही हो खिल शुचब निकल मुझे रही है आज तुने उसको धोगा दिया और इसकी बहुप मेलों और कल तो बासे तेरी कंप्लेंट करूए और बाब से लिए संशनी खेस खवर होगी तुम नहीं जानते इसमें बहुत दम है तैरिस से यहां तक इसने मुझे सब कुछ अच्छे से समझा दिया अब तू भी समझा मेरे भाई यह सब मैं नहीं जानता भाईया तुम उसे कैसे भी समझाओ मुझे वह चाहिए तू मुल्टा मुझे ही कन्विंज कर रहे हैं काम कर तू जाना अंगर सा आंकर लेना आराम से हां मैंने तो पीर खिती मुझे जादा पत नहीं है तू वीडियो शूट करेगा और मैं साला बनों लेकिन उससे पहले होस्पिटर लेचल मेरे वहां का बिल तू भरेगा और आटो तू लेके आएगा मेरे बापका आटो लिक्षा है ना मुझे पता ही नहीं था इस बार शादी हो गया नहीं है बहुत टेंशन हो रह हुआ उस्से हमें खोशिव और चाहिए योख खाउ खाव ना अरे मिटाई खाओ भाई मैं अरे महें क्यों रहा है मैं यहां टेंशन में मर रहा हो और तु अब को मिटाईयां माट रहा है लगता है टाइमिंग गलत हो गई इया Accept tape आता है वारे को अब कुछ कर पटेल की पावा अगर वो भी किसी से प्यार करने लगी तो मैं तुम मेंसे किसी को जिन्दा नहीं छोड़ूगा अपको पता है वो आपके बारे में क्या सोचती है लेकिन मुझे ऐसा मैसूस क्यों नहीं हुआ इसलिए तो उन्होंने अपनी बड़ी बेहन को प्लान करके भगाया ताकि आपके साथ चादी कर से के तुम्हारी बाते मुझे बहुत अच्छी लग रही है लेकिन साथ में टेंशन भी हो रही है इतना पी चुका हूं लेकिन किक मैंनेज कर लिया है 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 अब ही मैं प्रिया की फ्रेंड बोल रही हूं हाँ बोलो उसकी शादी उसके जीजा से फिक्स हो गई है पीच में मत पड़ तू से जिस्टब करना पंद कर बाई अब ही को मैंने समझा दिया है सब ठीक है डॉन्ट वारे टच में हो उसके साथ सिर्फ फोन पर प्लीज उसे एंटेटेन मत करो हटा उसे ओके ट्राय करती हूं हाई प्रिया हो क्या सक्या नाश कॉलेज कंडिन तो मस्त है अचा सुनो आज सिक्स तु नाइं तुम क्या कर रही हो फ्री है लेकिन क्यों अरे वा तो मूवी का प्रोग्राम कंफर्म हुआ ये रहे टिकेट्स देखा तुने मूवी के बहाने फिर से ये मेरा के लिए है ऐसा क्यों बहुत सिंपल है तुम उसके साथ दिन देखने जाओगी मुझे रिजेक्ट करोगी मुझे जलन होगी तुमारे लिए नेगेटिव फीलिंग्स आएगी तो कंफर्म हो जाएगा कि मुझे प्यार है ये लो सोच लो तुम अगर मुवी देखने नहीं गई तो मेरा प्यार और कंफर्म हो जाएगा मैं मुवी देखने चाहूंगी अरे वा ये तो वही कर रही है जो मैं कह रहा हूं बहुत अच्छी बात है अब आएगा मजा बाई प्रिया बाई पिंकी बाई अरे वा इसने तो खु कराया रंगा इतर रहो लगता है फिर कोई डाउट हुआ बाई क्या इस्टाइल में बेठे हैं क्या बात है बाई बोलिये एक बात सच बता कौन सी बात वही कि प्रिया किसी से प्यार तो नहीं करती है चीची मैडम किसी से प्यार नहीं करती है क्या हुआ उस दिन तो तुन हाँ अ अ हलो देवा जी हाँ प्रिया आप मेंने साथ मूवी देखने चलेंगे तो निकल पड़ी है अ हलो हलो एक मिनिट हाँ प्रिया यहां सिगनल थोड़े खराब है अ मैं बाहर जाता हूं क्या बात है प्रिया मन कर रहा है कि आपके साथ मूवी देखने जाए ठीक है प्रिया मैं रेडी हो कर रहा हूं लगता है इस गुंडे की शादी इस बर हो जाएगी क्या का तुने कुछ ने भाई मैंने का गाड़ी ट्रैक पर आजाएगी ट्रैक पर हाहा अسمёл हमें टिकेट्स दी कर फून नहीं आया होगा । सब दो होई कुछ नहीं सकता कर दो होगा हमें टिकेट्स देकर बू नहीं आया होगा, ऐसा दो होई नहीं सकता, यहीं कहीं होगा इसे मज़ा चखाने कर इससे अच्छा मौकाने मिलेगा दिवाजी, यह गाना कितना रोमेंटिक है ना बहुत अच्छा है वो देखी बहुत एक उप्सुरत है बहुत अच्छा बहुत अच्छे, बहुत अच्छी एक्टिंग करती हो, लेकिन तोड़ा सा ओवर हो जा रहा है, पता है तुम दोने को साथ देखने वाला क्या सोचेगा, बहुत गुस्सा होगा, जेलेसी तो इतनी होगी कि मैं क्या बता हूँ, लेकिन तुम्हें उसके साथ देखकर मुझ किसी और के साथ देखकर मुझे डाउट क्यों नहीं होता, अरे मैं तो तुम पर भरोसा करने लगा, और जान लो कि इस पूरी दुनिया में अपनी महभूबा पर एक आशिक ही इतना भरोसा कर सकता है, कहीं मुझे सच में प्यार तो नहीं हो गया, ऐसा क्यों होगा, दूसर कभी ब्यार करोगी, क्या, लेकिन, शो शुरू हो गया, भाई, यह लव भी ना, भाई, भाई, मेरी बास सुलिया, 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 भाई, भाई, मेरी बास सुलिया, भाई, भाई बड़ी वाली के साथ भी सिनेमा दिखने गये थे उस समय भी आप इस तरह ही चेला चेला के जवानी ऐसे डांस कर रहे थे नतीजा क्या हुआ सिनेमा खतम हुआ वह भाग गई इस बार ऐसा कुछ ना हो इसलिए इस बार ट्वाय यह क्या है मैडम की कॉल हिस्ट्री इसका मैं क्या करूं इसमें सबसे ज्यादा कॉल आया उस नंबर पर हम फोन करेंगे अगर बॉइफ्रेंड का शक हुआ उसके खबर लेंगे आहीं कहां सूपर आइडिया इतनी तारीफ मत किजिए शरम आती है इन नंबर्स पर फोन करते हैं चलिए मेरे साथ ये लो भाई एक नंबर है जिस पर रोज तीन-चार बर फोन किया है ऐसा है हां भाई बोल लगा उसे हलो हलो अरे का है का हलो तो कोई भाई है क्या कि भारी आवाज मे हलो बोल रहा है क्यों रहे तेरी हिम्मत कैसे वही प्रिया मेडम को रोज पोन करने की तेरी गल्फ्रेंड है क्या अगर दुबारा उन्हें फोन किया ना तो तेरी टांगे तोड़कर तेरे हाथ में दे दूंगा काहून हरे तू जो मुझे अपनी बेटी को फोन करने पर व वार्निंग दी है उसका नंबर मैं तुम्हें अभी भेज रहा हूं दो दिन के अंदर वो मुझे मेरे सामने चाहिए ठीक है अंकल दो दिन में पता कर कि उसका कोई बाइफ्रेंड है की नहीं वरना तू गया काम से तुझे खड़ा कर दोगा ससूर जी के सामने आप शांत ह अरे बच्चों को माबाब फोन देते क्यों है बात करने को इसलिए हमें रोखने का हक किसी को नहीं है तुझे जिन्दा नहीं रहना है क्या तू यह वर्निंग किसको दे रहा है मेरा अगर इगो हट हो गया न तो जो कुछ भी होगा उसका जिम्मेदार मैं नहीं तू खुद होगा यह वर्निंग यह हम बाद में खेल लेंगे प्रिया का फोन आ रहा है कट कर दिया यह कौन है बाई मुझे कहता है कि बाद में वार्निंग देना अब तुम कॉल बात करना उसे मिस कॉल देना जब वो फोन करेगा तब वार्निंग देना बहुत अच्छा ढच बह्या यह मिलगए आप यहां पर हैं है बला यहलिघ। किसे से क्यार करते है अगหार कॉन मेरा mar Mhm जब मैंने उससे बाते की ना तो मुझे कंड़ बॉम हो गया के प्रिया मेडम उससे प्यार करती है उससे दुबारा फोन कर तू बहिया पता लगा कि कौन है वो और बार दे उसे विया का फोन बज रहा है लगता है यहीं बूल गई क्यों कर दिया इसने फंक्शन केलिए हॉल फिक्स कर डिया रिया तुमारा फोन बार-बार बज रहा है коммент जो कहों है यह लो हलो फोन कट करने के लिए नहीं होता है बात करने केलिये होता है अगर देवाजी उठाते तो तुम्हें कट कर वो फोन पर मेरा नाम देखके डर गया होगा और कट कर दिया होगा अच्छा, सेफ साइट रहने के लिए मैने तुम्हारा नाम कस्टमर केर सेव किया है इसलिए आज तुम मच गए अहा, ऐसा तुमने क्यों किया? तुम्हारे दिल में मेरे लिए सॉफ्ट कॉर्न है क्या अब जरा बताओगे फोन क्यू किया है बहुत जरूरी काम है तुम मैरेज रिजिस्टरेशन आफिस आजाओ लेखो टाइम बिल्कुल नहीं है चीप ट्रिक्स मत करो मैंने आउंगी ओहो तुम्हें लगा हमारी शादी उसके लिए भी बहुत टाइम है लेकिन अगर तुम नहीं आई तो इतना बता देता हूं एक लव मैरेज नहीं हो पाएगी मेरी वचे से लव मैरेज रुख जाएगी क्या बकवास कर रहे हो तुम आज आओ बताता हूं बाए पर अभी इतना टेंशन देता है कि बिना जिम से पहले या गई तुम्हारा एकसाइटमेंट कर लगता है तुम्हारे दिल में भी कुछ-कुछ होने लगा है लव मैरेज मेरी वज़े से लुख जाएगी ऐसा क्यों का तुमने ता कि उन दोना की शादी हो जाए अबे क्या कर रहा है ठीक से खड़ा रहे ना ये दिनों मे हैं जो इससे अलग है यह मेरा अड़ा मैं यहां शादियां करवाता हूं और आज मैंने वह तुम्हें लाइफ दिखाने का प्लान किया है दोस्तों अब्लेडी है और तू हमेशे की तरह लेट है यह मेरी फ्रेंड है नमस्ते प्रिया जिससे तो अपना प्यार प्रूव कर लगवरता इषल घंट मुट यहां क्या कररो हूं दूद्से निकाल हो तोट्यां किया दॉस्तों रुपेसे निकाल हूं यह पांसो नुपेसे क्या होगा एक हजार मंग रहे हूं अरे बाइ ये क्या है पांसों की बाथ रहे हुद्ध जबाए तरंप यह को यह एंशेट कर रहे हो साला जीजा मिलका सेटल कर रहा हैं यह सट्ल हैं जुकर एक चुपकर जो पाँस्तों रुप एक नाट आ करता हैं उससे शादि करेंगे चुटकी बजाते त्री में लड़यों लगाज़ादे ऺड़ा हैं चाल को मैरी याज हमेरी प्रोब्लम है इसकी हाइट इसकी बॉड़ी देखो बाल में थोड़ा प्रोब्लम है परिजी पहीं उन्हें लंगा हो जो यह को ने वाए तुमार तरफ से यसे भी पैसे देने फोले राजा मैं तुमारे शादी करवाँगा जैलो पैसे देने है और नहीं तो क्या चेरी गड़े गड़े नाटा करता है यह लो जी जादी सिस्टर आप दोनों की जोड़ी कमाल क्या च्वाइस है सिस्टर अगे क्या है अगे का प्रोग्राम अंदर है रुग जाओ एक बात समझ लो हम यह शादी दो रिवाजों में करेंगे अगे चलो इधर शुरूब अरे बच्चों की तरह क्या आपस में लड़ रहे हो पेमेंट में से 200 अब चलो कटने करोंगा अब शांति से शादी करों तो क्यों बला है यहां साइन करने के लिए यहां साइन करो यहां साइन करो डाइसो लगेंगे तुम्हें कुछ अंदाज प्रजाय मैं तुम्हें क्यों बुला है यहां साइन करने के लिए एक फ्रेंड नहीं आया है तो उसकी जगा तुम साइन करोगी साइन करो लब मैं रचे इसलिए साइन कर रही हूं ब्लेस्टियू मैं चाइड थे इसलिए आप तुम लग जा सकते हो आप यहीं दो को और अरुन धती नक्षात्र देख के आगे बढ़ो मुझे तो उपर कुछ भी नहीं दिख रहा चेरी कुछ दिख नहीं रहा अरे किसमत का तारा कहा गया हावा की वज़ा से नीचे किर पड़ा है किसमत का तारा समींग पड़ा मरू गठाचे आप टेंशन मतलो सारे अर्रेंजमेंट्स लॉकिंग है पहले ही बहुत शॉक लग चुका है कैमरे की तरफ देखो भाई स्माइल स्माइल मुझे चिड़ा रहा है तारा रेडी है तारा रेडी है जड़ा उपर देखो बड़ो का अश्रवाद लेना है बुड़े को बुला के ला इसका मैं क्या करो आप ज़रा पकड़िए तुम सवाल ना देखो ये जूम है और इसे तुम आप इसमें तो पी रखी है क्या फर्क पड़ता है तुम्हें ये चलेगा ना मेरी शादी के बाद बड़ो का अश्रवाद देना बहुत ज़रूरी है जाओ आश्रवाद ले लो आज जिंदी पर नशे मेरो प्यार में हमेशा मधोश रो प्याले में कभी खतम ना हो कौन सब राम पीते हो जरा हेल्प करना भाई नेक्स्ट प्रोग्राम पूरे बाराती बैंड पर नाचेंगे पैसे दिये अब तुम्हें किसका इंदजार है चलो बजाओ कोशिश तो दिल से की थी अगर कोई कभी रे गई हो अरे ने बहुत मज़ा आया कि अस्पेशल गिफ फ्रम उस इस बाधि की तरह तुम्हारा प्यार भी बढ़ता रहे यही मेरी दुआ है अल्टबस थैंक्यू आइबाई थैंक यू सो मजू थैंक यू देखा तुमने यह मेरी छोट इसी फैमिली है यह रिजिस्ट्रेशन ओफिस मेरे अंकल मेरे फ्रेंड्स यह पंडित सब लोग और फ्यूचर में तुम हैपी फैमिली मैडम जी तुम्हें एक चीज देनी थी यह लो अगर मेरा लव प्रूव हो जाता है और तुम राजी हो जाती हो तो इसे अपने साथ लेकर आ जाना हमारी शादी भी यहीं इसी जगह होगी और अगर ऐसा नहीं हुआ तो इसे फाड़ कर पेक देना तो वो शुब काम मैं अभी कर देती हूँ अरे इतनी जल्दी क्या है थोड़ा टाइम दो या डरती हो कहीं तुम्हें मुझसे प्यार ना हो जाए ऐसा कुछ नहीं होगा एक दिन जरूर फाड़ूंगी तब ठीक है इससे अपने पास रख लो मुझे पूरा भरोसा है एक दिन तुम जरूर बदलोगी वक्ती बताए हम लोग उसी पर काम कर रहा है अगर ऐसे लाप परवाई की तो एक दिन वो सच मुझे उसके प्यार में पढ़ जाएगी अब तक तो उसे ढूंड रहे था भाईया बस आज ही थोड़ा रिलेक्स हुए है आउ चांगर ढूंड़े उसे मालकीन आपके लिए पारसल आया है पॉर्योर नॉस पिंकी ने बताया तुम्हारी तवित खराब है पता है तब से किसी का मेरे ध्यान ही नहीं लग रहा है इसलिए ये सब भेज रहा हूं तुम सोच रही होगी मैं अचानक इतना ओर्याट क्यों कर रहा हूं क्योंकि छोटी-छोटी सी बातों पर ऐसे रियाट करने वाले आश अब इस बात का दूसरा पहलू भी देखते हैं अगर तुम्हारी मा आज जिन्दा होती तो वो भी तुम्हारा इसी तरह ख्याल रगते है तू उसके प्यार को एक दिन जरूर मान जाएगी ऐसा मुझे डाउट होने लगा है चुप कर ऐसा कुछ नहीं होगा डूंट प्रस कर दिल कहता है वो भरोसे के लायक है यही हमारा विटने से हमें तो बस थोड़ी अदाय दिखाने की जरूरत है आम शूर वो नहीं रूपते हैं जैसा मौका मिलता है फिसल जाते हैं अगर तुम कहो तो मैं उसके ट्राइ करूं ऐसा क्या करोगी फोन करके उससे बुला वो हां च्राइ करते हैं देख देख वो आ रहा है देखा तुने यह कभी खाली हात नहीं आता अगर कुछ नहीं रहा तो कंसेप्ट तो होता ही है तुम सब यहां हो हाई हाई पार्टी में इंवैट करने के लिए थैंक्स योर वेलकम प्रिया यह मैं तुम्हारे लिए लाया इस हेल्स रिपोर्ट से तुम्हें मेरे सारे बैड हैबिट्स बता चल जाएंगे अपनी सारी गलतिया मैं तुम्हें बताऊंगा और उसके बाद जब तुम्हें मुझसे प्यार हो जाएगा सारी अच्छे बाते बताऊंगा फिर प्यार बढ़ेगा काम होने का कोई चांस ह कॉंसेप्ट मस्त है ना इस पे मेरे सारे बैड हैबिट्स दिखे हैं ध्यान से देख लो चेक कर लो और इसको भी लाया हूँ हम कहां मैच नहीं होते वो भी देख लो डिसीजन लेने में असानी होगी देखते हैं हा अधें इत्री शारी अध्यकाद्मिकलिए हा बॉस इस शहर में अकेला हूँ नहीं मेरे पास कोई कंपनी है और नहीं कोई अध्य अपलोग भाई हूं है कंपनी देंगे अरे क्यों नहीं बॉस चलो मेरे फ्लैट में छल तोते हैं यहां थोड़ा चुंब कर रखना है तुम मतलब क्या अरे फ्रेश होने गया होगा गल्दी से अहम सुचना आज कल मासूम नौजवानों को एक ग्रूप परिशान कर रहा है इसलिए शहर के कमिश्णर में नौजवानों को साउधान लेने के लिए कर सकता है को इसके जैसा बेउडा ही रहा होगा जो इसके ट्रेप में होगा लगता है कोई आइटम है यह तो वह यह यार इसके लिए ठीक में लगते है वाव अब क्या करेंगे करने क्यों होगे रिस्पेक्ट दे रहे हुँ अरे इसने पैचाल दिया तो हमारी बैंट बजाने गाई है हाई गाईस कम आण फ्रेंद्स इतने साइए उस दिन भाग गये थे ना उस दिन मुझे बहुत कुछ करना था लेकिन करने ही पाई अकेली थी ना लेकिन आज पुरा गैंग है कम आण गाईस करें क्या उसे वह बात में करें हैं जल्दी बता क्या करें आज आद आट जोड़ दो पर दो के तुम लग कमड में क्या कर रहे हो हिसके बाहर हमें कोई इच्जत जीने नहीं देता ना कि अधर में क्यों नहीं है कर में इन्फटो जो है वैसा यहां कि जरूरत क्या है कुछ में रहा है चल जाई हमार है थोड़ा जोड़ से मार ना थोड़ा और जोड़से कितनी होट बैक है तुम्हारी राजा पास आजा राजा पिंक, पिंक, पिंकी, पिंकी, पॉंकी, तेरा बाप एक डॉंकी, तो चाहे तो मेरा मैचिक शर्ट ले ले, लेकिन मैच मत खेल, मैं आउट हो जाओंगा, अच्छा, आउट हो जाएगा, एई, तेरे फ्रेंड को पहली बार बताया था, मैच कैसे खेलते हैं, और अब तेरी है ओके समझ गया ना मुझे अपने पैरों की दासी बना ले पैस आओ ना आजाओ ना लिप्स्टिक लगा लोगे तो मैं तुमें छोड़ दूंगा ठीक लगा लो अरे यह क्या कर रहा है लिप्स्टिक ही तो लगा रहा हूं अपने होठों से जाओ लगा चलेगी किसे पहले की बापा साथ है भागने किसका इंतिसारत चलो अच्टिक हो दागो याँचे यार मुझे शादी की स्पेशल डिजाइन्स देखनी है हाई क्या बात है आजकल बहुत बिजी हो शादी की तैयारियां कर रही हो पहले प्यार तो कनपम हो जाने दो कुछ खास नहीं बात है देखा प्रिया हम दोनों का सेम टेस्ट सेम फ्रिक्वेंसी सेम वेबलेंध कहीं हम दोनों के बीच में प्यार तो नहीं ऐसा मत पूछना क्यूंकि ऐसा कुछ नहीं है मेरे प्यार को लेके मजाक मत करो मैं खुद अपने प्यार को लेकर बहुत उल्चा हुआ हूँ यह बात है तुम्हारी उल्चन और बढ़ा दू नसीब वाले हो कि देवा जी के आदमियों को तुम नहीं मिले वरना यह प्यार व्यार का बुखार उतार देते यह आईडिया लेकिन मैं अपने प्यार को लेकर बहूँ सिर्यस हूँ, फोन करके बुलाओनें मैं नहीं बुलाती तुम्हें क्या लगता है तुम नहीं बुलाओगे तो आएंगे नहीं, रोज फोन करके वार्निंग दिया करते है मुझे, चलब मैं ही उन्हें बुला लेता हूँ अभी np कर रहा है ना उसने फोन करके हमें बुलाया है अब तक क्यों नहीं पहुंचे अधर जाओ बाकी मेरे साथ आओ चलो रहे हैं मैं इधर हूँ खुद फोन करके एड्रेस बताया फिर भी लेट कैसे हो गया वेट करते करते बोर हो गया मैं पागल है क्या पीटने के लिए हमें यहां पुलाया है पागल तो तुम लोगों जो बिना हतियार लिए मुझे यह मारने चले आए हौकी स्टिक सा रॉट्स लेकर आओ मेरे बाई अरे तुम्हें खत्म करने के लिए उसकी ज़रुवत नहीं है बाई उसके लिए मेरा स्टाफ ही काफी है चुटके मैं खत्म कर दूंगा इससे कहते हैं दम तुम और तुम्हारे जोकरों को मेरी तरफ से आल्ल दे बेस्ट है बारो इससे है यह उड़कर कहा जा रहा है अरे दर क्यों रहे हो यार आजाओ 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 भाई अब हम क्या कर रहें दूसरा प्लान है क्या है भाई चलो बागो यहां से अरे कहां जा रहे हो खलास तो करो मुझे तरे की यह प्लान भी फेल हो गया यह अचानक प्रिया कहां गया वो गया तो वापस आ गए हम दर कर भागे नहीं आज तो तुझे खात्म करके जाएंगे देख हत्यार लेकर आया है आज़ो भाई आज़ो मैंने तुमसे पहले ही कहा था कोई रहम मत बरतना और सुनो अपने हत्यार का सही इस्तमाल करना इसे मारो रही क्या बात है क्या सूपर माईड़ है वाह क्या मारा यार रंगा बहुत से कह दे ना किन की तनकबढा दे कोई किसी को ऐसे मारता है क्या लिग ले आज़े जलो निकले अभी दॉक्टर दॉक्टर उनका जल्दी ब्लड टेस्ट करा हूँ वोके डॉक्टर जर्द नहीं है डॉक्टर इसका ब्लड ग्रूप ओ पॉजिटिव है शुकर नहीं है बीपी नहीं है वाइट ब्लड सेल्स काउंट 10,000 ब्रेट ब्लड सेल्स काउंट आप इनके फैमिली डॉक्टर रहें नहीं दॉक्टर फ्रेंड हूँ और इतनी इंफर्मिशन ठीक है अंदर लेगा चुलों सब ठीक हो जाएगा क्या मेडम आप कहते हैं कि आपके पते स्मोक और ड्रिंक नहीं करते लेकिन यरीपूर कुछ और ही कह रहे हैं इनकी आदतों ने उनका लिवर और लंग खराब कर दिया हैं शादी के दस साल बाद भी आपको ये बात बता नहीं चले इस पे मेरे सारे बैड हैबिट्स दिखे हैं यान से देख लो चेक कर लो और उसको भी लाया हूँ हम कहां मैच नहीं होते वो भी देख लो शादी के दस साल बात भी वो अरत अपने पती को नहीं पहचानती और कुछ ही महीनों में अभी ने मेरे सामने अपनी जिंदगी की किताब खोलकर रखती अभी ठीक तो हो जाएगा ना मुझे भी डाउट है लेकिन ऐसा प्यार करने वाला तुझे कहीं नहीं मिलेगा कोई डाउट है यह तैह है वो कभी नहीं आएगा फर्स टाइम ऐसा लग रहा है कि उसे लौट आना चाहिए बैट जाओ मुझे पेशेंट जैसा फील मत कर आओ ठीक होने के बाद ही उन्होंने मुझे छोड़ा है मैं हॉस्पिटल से डारेक्ट यहां आयाओ तुम रिलाक्स हो के बैठो प्रिया समझनी की कोशिश करो बहुत मार खाया मुझे भी पता है तुम्हे भी पता है तुम्ह मुझे मार खाता देख तुम्हे इतनी तकलीफ हुई कि तुम सेह नहीं पाई अब तुम ही सोचो मैं तुम्हारे अलावा किसी और के साथ हैपी जिंदगी कैसे गुजार सकता हूं और अब ऐसा लगता है यह दिल धड़कता है तो सिर्फ तुम्हारे लिए यह प्यार नही अब ही तो मैं ऐसे मार खा चुका हूं तो फिर ऐसा क्यों लगा कि यह फ्रेंड्शिप नहीं है सिर्फ लव हो सकता है ठीक है मैं फिर से सोचता हूं भाई चल घर ले चल मुझे अंदर क्या ढूण रहे हो बेटी ज़रा डीवीडी चला देना यह क्या है डाड वुजा ने अपनी शादी की डीवीडी भीची है इसे देखने में बहुत मजा आएगा बेटी आप आगे बढ़िए मैं बस अभी आई चल चल जल जल्दी हा चलो देखते हैं कैसी विशादी गार चलो जल्दी जल्दीआ लुट यार जल्दीज जल्दीज रहा चलो अ मैंने कहा था उसे मौत के घाट उतार लेकिन तुमने उसे पीट के छोड़ दिया देखो इसे अब वो किस हद तक जा चुका है तुम पर भरोसा करना ही मेरी गलती थी अब उसे नहीं छोड़ूँगा बताऊंगा मैं कि कौन हूँ मैं हलो मैं देवा बोल रहा हूँ हाँ बोलो मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ कहां तुम्हारे अड़े पर जरूरत नहीं है मैं तेरे अड़े पर आता हूँ आई देखो वो आ गया तुम्हे मेरा एक काम करना होगा कबजा करना गुंडा गर्दी करना ये सब मेरा काम नहीं है उसके लिए मुझे तेरी जरूरत नहीं है तुझे वही करना है जो तु करता है और वो क्या है? दो प्रेमियों को अलग करना कितने पैसे लेगा बोल? ओहो, लगता है मेरा पूरा डीटेल्स पता करके आयो ठीक है मैं डील प्रेमियों और उनका बैक्राउंड जानने के बात करता हूँ पहले मुझे उनसे मिलना होगा इन दोनों का प्रेक अप करता है कितने पैसे लेगा? ये कमाल की जोड़ी है तुमें क्या पसंद नहीं आई? पक्वास बंद कर मैं इस लड़के को जान से मारने की हिम्मत रखता हूँ मारना मुश्किल है बॉस तुम उसके बारे में जानते नहीं हो अगर उसने एक बार कुछ करने का फैसला कर लिया तो उसकी आवास सुनकर तुम कापने लगोगे उसे देखकर तुमारा दिल तहल जाएगा और कहीं अगर तुम उसके फैसले के खिलाफ गए तो जान से जाओगे अच्छा है तुम अपने सात्यों के साथ आयो बॉस तुम में बहुत हिम्मत है क्या मेरी बॉड़ी लैंग्वेजी कुछ ऐसी है तुम जैसे लोगों के साथ ऐसे पेश आता हूँ मेरी बात छोड़ो तुमारे डील की बात करते हैं ट्राई करते हैं तेरी हैसेत के हिसाब से पांच लाख लोंगा पचास लाख ले ले लेकिन इन दोनों को अलग कर अगर तेरा वक्त सही रहा तो तेरा काम हो जाएगा मुझे लगा कि वो मुझसे प्यार करता है लेकिन ऐसा कुछ नहीं है उस अभी को तो प्यार किस चड़िया का नाम है यह भी नहीं बता अगर जानता तो अपने ही प्यार को तोड़ने का सौधा कभी नहीं करता वो अभी के लिए मैं शादी तोड़ने को भी तयार थी, लेकिन उसने चंद पैसों के लिए मेरा दिल तोड़ दिया, लगा था वो बतल जाएगा, लेकिन उस चैसा इंसान कभी नहीं बतलेगा, अफसोस मत कर, अरे लेकिन मैं अफसोस क्यों करूँ, अफसोस तो उससे होगा इस अच्छाना, कल मेरी शादी हो जानी चाहिए, यह सब क्या हो रहा है, अचाना केया, तुम्हारी शादी को तो तीन दिन बाकी है, तो क्या, तीन दिन में मुझे लगेगा कि तुम्हारी जो फिलिंग है वो प्यार है, जो इनसान प्यार को 10 लाग रुपे के लिए बेच आय यह पैसे लेकर अगर मैं प्रिया को भूल जाता हूं, तो मैंने प्यार नहीं किया है, और अगर मैं ना भूल पाया, तो कंफम प्यार किया है, जो यह पता हीी नहीं है यहाँ जो शादिया करने आती हैं कि मावब से शादिया तोड़ने के ये पैसे लेता है अभी मैं फिर से कहती हूँ कर मेरी शादी हो जानी चाहिए और वो तुम ही करवाओ के जितने पैसे चाहिए ले लेना बेटा प्रिया ने जो कहा किया वो सच है सच सच बोलना तुम्हें मेरी कसम है सच है अंकल तुम्हें शरम नहीं आई ऐसा करते हुए लोग हमारे पास आते हैं क्योंकि उनके प्यार का साथ देने वाला कोई नहीं होता ऐसा बाप तू कैसे कर सकता है पे शरम तुने सिर्फ मुझे धोखा नहीं दिया यहां मौझूद हर किसी को धोखा दिया अब तुझे यहां रहने का कोई हक नहीं है चला जाए हां से निकल जाए हां से अई सारी दुकाने बंद कर दो तुम लोग क्या देख रहो बहुत होग या तमाशा अगर तुम में से कोई भी दुबारा यहां दिखाए दिया ना तो मैं उसकी टांगे तोड़ दूगा चलो जाओ निकलो यहां से आपको लगता है प्यार क्या है मैं नहीं जानता लेकिन मुझे ऐसा सोचने और करने पर किस ने मजबूर किया आपके इस रेजिस्ट्रेशन आफिस ने 25 साल पहले मेरी मा ने भी प्यार किया था और भाग कर इसी रेजिस्ट्रेशन आफिस में आईती शादी करने यहां पर साइन कर देगे तीन महीने बाद मेरी मा को पता चला कि उसका पती धोके बास था वो शादी के तीन महीने बाद दुनिया छोड़ने का फैसला करते हैं मैं उनके पेट में था, इसी बहाने उनकी चान बच गई आपके चक्कार आने की वज़ा एक गुड्नियूज है, आप प्रेगनेंट है वो अपने घर वापस नहीं जा सकती थी, लेकिन उसे मेरी भी परवरिश करनी थी तो मेरी माँ यहाँ काम करने लगी मैं पला, बढ़ा, खेला, कूदा इसी रेजिस्टरेशन आफिस के आंगन में एई, लगता है मैंने इस लड़की को कहीं देखा है पुछ आफ्ते पहले उसने यहीं शादी की थी सा ओह, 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 इसने आत्मात्या कर लिया तुमने कहा था शादी के बाद विदा चोड़ दोगे चोड़ कहा था मुझसे, चोड़ो अरे, अरे मुझे बोलेगी, मुझे उसमाएगी तुम्हारा कभी बाला नहीं होगा अगर मुझे शादी से पहले पता होता कि तुम ऐसे हो तुम्हें तुमसे कभी शादी नहीं करती उसे शादी से पहले क्यों नहीं पता से ला यहां मैंने कई शादियां देखी हैं और बहुत से रिष्टे तूटते वे भी देखें हैं जब भी यह देखता तो मुझे लगता किसी ना किसी को तो यहां होना चाहिए एक ऐसा इंसान जो उन प्रेमियों को दुनिया की हकिकत से वाकित करवा सके मुझे लगा एक वाच्मेन की जरूरत है यहां और मैं वो वाच्मेन बन गया अंकल कहते हैं भगवान प्यार को नहीं तोड़ सकता तो फिर मैंने कैसे किया क्योंकि उनके प्यार में सच्चाई नहीं थी इसलिए मैं नहीं तोड़ता तो शादी के बाद तूट जाता है आप बताओ अंकल इससे दो परिवारों को कितनी परिशानी होती है मैं दरसल कुछ नहीं करता शादी के बाद के जिंदगी को उनके सामने ले आता हूं और वो अलग होते हैं क्योंकि वो अपने गल्ती समझ जाते हैं उनके जूटे प्यार का वहम तोड़ने के लिए ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती एक मिस्ट कॉली काफी है मैंने कभी अपनी मा को मुस्कुराते वे नहीं देखा और आपको पता है मैं इस काम के पैसे क्यों लेता हूं मेरी मा की तरह धोका खाने वालों की मदद के लिए हर माबाप का सपना होता है कि उसके बच्चे अपनी जिन्दगी खुशी से बिता सके यहां उनकी शादी तब हो जब वो शादी को निभा सके मैं प्यार में कभी हार नहीं देख सकता, अंकल प्यार कभी जुदा नहीं होना चाहिए लेकिन प्यार में धोखा भी नहीं मिलना चाहिए सही कहा बेटव, कई बार मुझे भी लगा कि ये जोडी सही नहीं तो भी मजबूरी में मैंने उनकी शादी करवाई अब बेटा ये मेरा काम था जो करना पड़ा लेकिन तुमने उन्हें अपने रिष्टों की गहराई से वाकिव करवाया भटके हुए को रास्ता दिखाया इसलिए बेटा तुम बिल्कुल सही हो और शादी करवाओ करवाओ जिन जोड़ी को तुम मेरे पास लाओगे न मैं य अच्छा प्यार हुआ या नहीं मुझे ऐसे प्यार की तलाश है जिसके बगर मेरी सांसे रुख जाए जिसके बिना मेरा जीना बेकार हो प्रिया की शादी कैल है और वो भी तुही करवा रहा है तुझे और क्या जाना है मैंने दूसरों के लिए वाच्मेन का काम किया है आ हुआ हुआ है वाले हुआ झाले हो तुटाओ। चलिए चलते हैं तुमनों यहां क्या कर रहो चलो चलो बहुत काम है चलो चलो एक मिरिट रुको रुको आपका साला आपके पैर धुएगा आजा बाई शुरू हो जा आना रुक जाएए यह पैर धुलवाने के भी पैसे लेता है वो लोग बाहर क्यों चले गए वो साइन करने को तैयार नहीं है ठीक तुम साइन करो एक शर्त है क्या इस काम के हम पैसे नहीं लेंगे ठीक है अब आप दोनों इस पेपर पर साइन कर दिजिए क्या है अब चर्पल प्रिया अगर तुम ने ये साइन कर दिया तो मेरे जिन्दगी से दूर हो जाओगी तुम्हारे दूर जाने के ख्याल से मेरे जीने के खौईश मिट गई है प्रिया मुझे समझ में आगया है प्यार का सिर्फ एक ही पहलू होता है और वो है प्यार प्लीज मुझे दूर मत चाओ प्रिया आज मुझे इसका कोई दूसरा पहलू नहीं दिख रहा ये प्यार है, ये कनफर्म हो चुका है जानती हो मुझे कैसा मैसुस हो रहा है मेरी हर सांस में दिल की हर धड़कन में सिर्फ तुम बसी हो प्रिया जब तुम्हें देखता हूँ तो लगता है कि सपना है जो मेरे लिए साजाया गया है ये सब खुशियां मेरे जिंदेगी भर की मेमरीज बन चुकी है बै तुम्हारा साथ आखरे दम तक नहीं छोड़ूँगा तुम चाओ तो चानता रहे सब कुछ तुम्हारे कदमों तले बिच्छा दूँगा क्या तुम मुझे सिर्फ एक मौका दोगी क्या हुआ अब साइलेंट क्यों हो गए अगर ये शादी नहीं हुई तो सब को मार डालूँगा एए तुझे तो मैं छोड़ूँगा नहीं पहले तुझे मारूँगा फिर उससे शादी करूँगा ₧ ₧ ₧ ₧ ₧ ₧ ₧ ₧ सबस्क्राइब सब्सक्राइब लिए जब मेरा प्यार कन्फर्म नहीं था तब मैं मरने के लिए तयार था लेकिन अब कन्फर्म हो चुका है इसलिए मारने के लिए तयार थे सब्सक्राइब में कुडम थार आार appreciation के लिए तयार क wilderness कुछु चेहू। हाभी?? तुम दोनों इस तरहे मेरे वी लड़ रहे हो ना पर किस से शादी करना है ये फैसला तो मेरा होगा देखिए मैं आपको बच्पन से जानती हूँ आपको पीने की आदत नहीं है लेकिन अभी को है आप किसी लड़की की तरफ आँको ठाकर भी नहीं देखते और अभी बेजीचक मेरे सामने लड़कियों के करीब चाता है फिर भी मैं अभी को पसंद करती हूँ आपको पसंद नहीं करती आप जानते हैं क्यों क्योंकि इसके अंदर सच्चाई है और आप अपने आप से जूट बोलते हैं मुझे अभी की सारी बुरी आदते पता है लेकिन फॉर्स टाइम उसने एक अच्छी आदत बताई कि वो मुझे अपनी सिंदगी से ज्यादा चाहता है और मुझे बस इसी बात की खुशी है बस एक इसी बात के भरों से मैं जिन्दगी गुजार लूगी इसके लिए मेरे दिल में जो प्यार है वो कभी कम नहीं होगा सब ही लड़कियों को इसके जैसे लड़के से प्यार करना चाहिए अपनी सारी बुरी आदते बता दी मेरी बुरी आदते नहीं पूछोगे ज़रूरत नहीं है जब कोई किसे से सच्चा प्यार करता है तो कोई फर्क नहीं पड़ता लड़के जब किर दो को मेरी बुरी आदते बधना चाहिए